तो क्या तुमने ये चीज़ नोटिस करी कि मल्टी वर्स ओव मैडनेस में दिखाए जाने वाला डॉक्टर स्ट्रेंज का हर एक वेरियंट सिमिलरली उसी तरह मरा था जैसे हमारा MCU वाला डॉक्टर स्ट्रेंज मरा था डॉर मामू से लड़ते वक्त टाइम लूप के अंदर मतलब सबसे पहले मूवी की स्टार्टिंग में जब ये क्रियेचर डिफेंडर स्ट्रेंज के पीट में स्टैप करके उसे जान से बार देता है तब इसी तरह हमारे वाला डॉक्टर स्ट्रेंज भी मरता है डॉर मामू से लड़ते वक्त फिर इसके बाद 838 वाला डॉक्टर स्ट्रेंज ब्लाक बोल्ट की विस्पर से मरा था और सिमिलरली डॉर्मामू ने भी अपनी विस्पर से डॉक्टर स्ट्रेंज को मारा था और लास्ट में ये हरामी स्ट्रेंज उपर से नीची गिर के मर जाता है फिर हमारा स्ट्रेंज भी सिमिलरली कुछ इसी तरह मरता है